नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में उनतीस प्रस्तावों पर मुहर लगी। Jharkhand मंत्रालय में कैबिनेट की बैठक हुई, इसमें उनतीस प्रस्तावों पर मुहर लगी है। इसके तहत विधायक योजना की राशि प्रति विधायक प्रति वित्तीय वर्ष चार करोड़ रुपए से बढ़ाकर पाँच करोड़ रुपए करने की स्वीकृति दी गई। वहीं महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अंतर्गत संविदा पर कार्यरत क्षेत्रीय पदाधिकारियों कर्मियों के मासिक मानदेय में संशोधन की स्वीकृति दी गई। Jharkhand राज्य में अपनी सेवा देने वाले पत्रकारों के लिए Jharkhand राज्य पत्रकार स्वास्थ्य बीमा योजना 2021 को स्वीकृति दी गई है। बता दें, Jharkhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकार Ranchi के अंतर्गत नियुक्त मध्य स्थलों के लिए मानदेय पुनरीक्षण की स्वीकृति दी गई। डॉक्टर संगीता कुमारी तत्कालीन विशेषज्ञ महिला चिकित्सा पदाधिकारी रेफरल अस्पताल डुमरी सप्रस्ती चिकित्सा पदाधिकारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गोमियो बोकारो को सेवा से बर्खास्त करने की भी स्वीकृति दी गई। वहीं डॉक्टर आशुतोष ट्यूटर एनाटोमी विभाग शहीद निर्मल महतो चिकित्सा महाविद्यालय धनबाद को सेवा से बर्खास्त करने की स्वीकृति दी गई है। Jharkhand में पंद्रह प्रतिशत से भी कम धान की रोपनी। Jharkhand में कम बारिश का सितम जारी है। 28 जुलाई तक राज्य में औसत से अंठावन प्रतिशत कम बारिश का रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। वहीं राज्य भर में पंद्रह प्रतिशत से कम धान की रोपनी हो पाई है। राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने Jharkhand मंत्रालय में इसका खुलासा किया। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने बताया है कि कैबिनेट की बैठक में भी इसको लेकर चर्चा हुई है। बहुत जल्द मुख्य सचिव की अध्यक्षता में इसकी समीक्षा होगी। सुखाड़ को लेकर केंद्र सरकार ने जो मानक तय किया है, उस मानक के अनुरूप Jharkhand के वर्तमान हालात हैं। संभावित सुखाड़ को ध्यान में रखते हुए कृषि विभाग ने 21 जुलाई से Jharkhand राज्य फसल राहत योजना की शुरुआत कर दी है। अब तक 8,600 किसानों ने इसके तहत अपना रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया है। विभाग ने तीन हजार और चार हजार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से किसानों को मुआवजा देने का निर्णय लिया है। Jharkhand में 13 से 15 अगस्त तक चलेगा हर घर तिरंगा अभियान। हर घर तिरंगा अभियान के गूंज अब Jharkhand के हर स्कूलों में भी सुनाई देगी। बता दें, जेईपीसी की राज्य परियोजना निदेशक किरण पासी ने इस संबंध में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि आज़ादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ के अवसर पर हर घर तिरंगा कार्यक्रम का आयोजन किया जाना है। इसके तहत स्कूली छात्र छात्रा प्रभात फेरी निकालेंगे। देशभक्ति गीत के साथ साथ देशभक्ति नारे और स्लोगन का भी इस्तेमाल करेंगे। और साथ ही 13 अगस्त से 15 अगस्त तक स्कूलों में नियमित रूप से सुबह नौ बजे झंडोत्तोलन किया जाएगा और शाम पाँच बजे उसे सम्मान के साथ उतारा जाएगा।
Jharkhand के स्कूलों में 690 लैब सहायक होंगे नियुक्त। Jharkhand के माध्यमिक स्कूलों में 690 प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की अनुशंसा पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने शुक्रवार को नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करते हुए इसकी सूचना जारी कर दी है। प्रयोगशाला सहायक में भौतिकी शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान के तीनों स्तर में प्रत्येक में 230 पदों पर नियुक्ति के लिए Jharkhand प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 आयोजित की जाएगी। भारतीय महिला हॉकी टीम पाँच जीरो से मैच जीतकर शानदार शुरुआत की। इंग्लैंड में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल में भारतीय महिला हॉकी टीम ने अपने पहले मैच को घाना को पाँच जीरो से पराजित कर बड़ी जीत के साथ प्रतियोगिता में अपनी दमदार उपस्थिति दर्ज कराई है। इस प्रतियोगिता में शामिल भारतीय महिला हॉकी टीम में Jharkhand की तीन महिला खिलाड़ी शामिल हैं। इनमें खूंटी की निक्की प्रधान और सिमडेगा की सलीमा टेटे एवं संगीता कुमारी हैं। तीनों ही खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया है। भारतीय टीम के विजयी होने पर हॉकी Jharkhand के अध्यक्ष भोलानाथ सिंह, मनोज कोनबेगी सहित हॉकी Jharkhand एवं हॉकी सिमडेगा के समस्त पदाधिकारियों ने बधाई दी है। 24 प्रखंडों में high mega water set project से किसानों की आय दोगुनी का लक्ष्य। Jharkhand के सात जिलों के 24 प्रखंडों में high mega water set project शुरू किया गया है। योजना का उद्देश्य बेहतर जल प्रबंधन कर भूमि की नमी और गुणवत्ता को बढ़ाना है, ताकि कृषि को विस्तार दिया जा सके और किसानों की आय दोगुनी की जा सके। ये बातें ग्रामीण विकास विभाग सभागार में मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कही है। मनरेगा आयुक्त की अध्यक्षता में विभागीय सभागार में बीआरएलएफ अंतर्गत high impact mega water set project के प्रगति की समीक्षा की गई। अनुबंध सहायक प्राध्यापकों का धरना जारी। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ की ओर से राजभवन के पास धरना प्रदर्शन दूसरे दिन शुक्रवार को भी जारी रहा। संघ अपने चार सूत्री मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहा है। इसमें अनुबंध सहायक प्राध्यापकों के नियमितीकरण के लिए नियमावली बनाने, उन्हें UGC grade pay gross salary निर्धारण तब तक के लिए जब तक नियमितीकरण नहीं हो जाए आदि मांगे शामिल हैं। इसके अलावा एसकेएमयू और कोल्हान विश्वविद्यालय के निकाले गए शिक्षकों की सेवा पुनः बहाल करने की मांग की गई है। सीबीएसई 2023 की बोर्ड परीक्षा पुराने पैटर्न पर। सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं परीक्षा के परिणाम आते ही आगामी सत्र के लिए नई घोषणा कर दी है। इसके तहत 2023 सत्र में दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ पुराने पैटर्न पर साल में एक बार ही ली जाएँगी। बोर्ड ने स्कूलों को निर्देश जारी कर दिया है। बोर्ड ने कहा है कि अब साल में एक बार ही परीक्षा ली जाएगी। आगामी बोर्ड परीक्षाएँ फरवरी मार्च में पूर्व की तरह होगी। विद्यार्थियों को अब पूर्व की तरह पूरा सिलेबस एक बार में कवर करना होगा।
मतदाता सूची एक अगस्त से आधार से लिंक होगी। रांची में एक अगस्त से मतदाता सूची को आधार से लिंक किया जाएगा। बीएलओ घर घर जाकर मतदाताओं से आधार का नंबर लेंगे। मतदाता भी ऑनलाइन अपना आधार नंबर फॉर्म छः बी में भर सकते हैं। मतदान केंद्रों पर जाकर भी फॉर्म जमा किया जा सकता है। शुक्रवार को रांची की जिला उप निर्वाचन पदाधिकारी मेरी मड़की ने समाहरणालय में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक कर इसकी जानकारी दी। राजनीतिक दलों से लोगों को आधार लिंक कराने के लिए प्रेरित करने का आग्रह भी किया गया। ईडी रिमांड में पंकज मिश्रा बीमार पड़े। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा रिमांड अवधि में प्रवर्तन निदेशालय की टीम द्वारा पूछताछ के दौरान बीमार पड़ गए, जिसके बाद उन्हें रिम्स में भर्ती कराया गया। ईडी की विशेष अदालत ने पंकज मिश्रा को एक अगस्त के लिए रिमांड पर लेकर पूछताछ की अनुमति दी है। पंकज मिश्रा को 19 जुलाई ईडी दफ्तर तलब किया गया था और करीब आठ घंटे से अधिक समय तक पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। दिल्ली से देवघर के लिए विमान सेवा शुरू। देवघर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 30 जुलाई को एक नया अध्याय जुड़ने वाला है। दरअसल शनिवार को इंडिगो की पहली फ्लाइट दिल्ली से चलकर देवघर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचेगी। बता दें 180 सीटर इंडिगो की यह फ्लाइट खास होगी। दरअसल दिल्ली से देवघर के लिए पहली फ्लाइट होने की वजह से इसे काफ़ी खास माना जा रहा है। साथ ही इस विमान को इसलिए भी स्पेशल कहा जा रहा है क्योंकि इसी फ्लाइट से भोजपुरी सिनेमा के दिग्गज कलाकार और वर्तमान में सांसद मनोज तिवारी, रवि किशन और निरहुआ बाबा नगरी देवघर पहुँचने वाले हैं। Jharkhand हाईकोर्ट ने डीजीपी गृह सचिव को लगाई फटकार। Jharkhand हाई कोर्ट में 10 जून को रांची में हुई हिंसा मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने एनआईए से अब तक की गई जाँच रिपोर्ट को सीलबंद लिफाफे में प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। साथ ही हाई कोर्ट ने एनआईए से पूछा है कि क्या वह इस मामले की जाँच करने को तैयार है। कोर्ट ने रांची के तत्कालीन एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा और उस समय के डेली मार्केट थाना प्रभारी के तबादले पर भी सवाल उठाए। इस मामले में डीजीपी और गृह सचिव को काउंटर फाइल करने का निर्देश दिया गया है। अठासी स्कूलों में अब रविवार की जगह शुक्रवार को नहीं होगी छुट्टी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में रविवार की जगह शुक्रवार को छुट्टी दिए जाने के मामले में शिक्षा विभाग एक्शन मोड में नजर आ रहा है। पहले तो शिक्षा विभाग ने इस बारे में संबंधित अधिकारियों और शिक्षकों से स्पष्टीकरण मांगा था। वहीं अब राज्य के स्कूलों में शुक्रवार की जगह रविवार को ही छुट्टी देने का निर्देश दिया। दरअसल शिक्षा विभाग ने गोड्डा जिले के अठासी ऐसे स्कूलों की लिस्ट जारी की है, जहां अब से शुक्रवार को छुट्टी नहीं होगी।
सीएम Hemant ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का किया शिलान्यास। Jharkhand व्यापक संभावनाओं वाला राज्य है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राजधानी Ranchi के कोर कैपिटल एरिया में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की आधारशिला रखते हुए ये बातें कही। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, विशेषकर निर्यात संवर्धन से संबंधित तमाम गतिविधियां एक ही छत के नीचे से संचालित होगी। यह सेंटर यहां की आर्थिक गतिविधियों को मजबूत करने में अहम रोल निभाएगा। Jharkhand में पानी वाले बाबा पद्मश्री सिमोन उरांव को पैरालिसिस अटैक। Jharkhand के पद्मश्री सिमोन उरांव अस्वस्थ हैं, रिम्स में इनका इलाज चल रहा है। आपको बता दें कि ये जल पुरुष पानी वाले बाबा के नाम से मशहूर हैं। पानी वाले बाबा के नाम से चर्चित पद्मश्री सिमोन उरांव राजधानी Ranchi से करीब 38 किलोमीटर दूर बेरो प्रखंड के खकसी टोली में रहते हैं। शुक्रवार को इन्हें पैरालिसिस का अटैक आया। आनन फानन में उन्हें बेड़ो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में प्राथमिक उपचार के लिए भर्ती कराया गया। इसके बाद रिम्स रेफर कर दिया गया। फिलहाल रिम्स में इनका इलाज चल रहा है। केंद्रीय कोयला मंत्री से मिले संजय सेठ। Ranchi के सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय कोयला एवं संसदीय कार्य मंत्री श्री प्रहलाद जोशी से मुलाकात की। सांसद ने उन्हें प्रगति 2021-22 की प्रति अवलोकन हेतु भेंट किया। इस दौरान सांसद ने खलारी में सीसीएल के सीएसआर मद से सड़क के लिए आठ करोड़ रुपए की स्वीकृति देने को लेकर आभार प्रकट किया। इस दौरान संजय सेठ ने केंद्रीय मंत्री को पत्र के माध्यम से बंद खदानों के पानी के बेहतर उपयोग और बिजली उत्पादन की संभावना पर काम करने का आग्रह किया। जंगलों को संरक्षण के लिए जारी करे toll free number CM Hemant. Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो एवं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा परिसर में वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग द्वारा आयोजित तिहत्तरवां राज्यव्यापी वन महोत्सव में शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जंगलों में आग लगने पर अविलंब उसकी सूचना आम व्यक्ति भी वन विभाग के पदाधिकारियों को दे सके, इसके लिए वन विभाग टोल फ्री नंबर जारी करे। जंगलों में पेड़ कटाई से लेकर आग लगने तथा अन्य गतिविधियों की शिकायत लोग विभाग के पदाधिकारियों को कर सके, इसकी व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बनेंगे किचन गार्डन। मध्याह्न भोजन को लेकर अब सरकारी स्कूलों में किचन गार्डन शुरू किया जाएगा। इसमें मोरिंगा, सहजन के पौधे लगाने हैं और मध्याह्न भोजन में इसके फल, फूल और पत्तियों का इस्तेमाल किया जाना है। इस संबंध में Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के निदेशक किरण कुमारी पासी ने राज्य के उपायुक्त व जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश जारी कर दिया है। इनका कहना है कि मोरिंगा के पत्ते पौष्टिकता से भरपूर होते हैं।
एमडीएम में इसके फल, फूल व पत्तियों को शामिल करना है। मोरिंगा को मुलगा, सिटी, सहजन या जोकी के नाम से भी जाना जाता है। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र, सदन के बाहर विपक्ष का हंगामा। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र शुक्रवार से शुरू हुआ। छह कार्य दिवस के पहले दिन देश और राज्य के दिवंगत विभूतियों को श्रद्धांजलि दी गई। वहीं कांग्रेस सांसद द्वारा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के खिलाफ आपत्तिजनक बयान दिए जाने से नाराज विपक्ष ने सदन के बाहर हंगामा किया। विपक्ष के विधायक कांग्रेस सांसद से माफी मांगने की मांग कर रहे थे। सदन के बाहर विपक्ष के हंगामा किया। सदन की कार्यवाही सोमवार तक के लिए स्थगित कर दी गई है। Jharkhand में पशु तस्करों का दुस्साहस, बाल बाल बचे थानेदार। गुमला जिले के बिशुनपुर थाना के थानेदार सदानंद सिंह को पशु तस्करों ने गाड़ी से कुचलने का प्रयास किया, परंतु बाइक पर सवार थानेदार सड़क के किनारे हो गए, जिससे उनकी जान बची। थानेदार को कुचलने के प्रयास के चक्कर में बोलेरो गाड़ी पलट गई। इसके बाद पुलिस ने बोलेरो में सवार सात पशु तस्करों को गिरफ्तार कर लिया। इस दौरान ट्रक में ठूस कर ले जा रहे संतावन मवेशियों को भी जब्त किया गया। धन्यवाद।